बच्चों, आज के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं बसंत भाग दो का पाठ सात, पापा खो गए, आपको पढ़ा रही हूँ, जिस पर अभी तक की कहानी पर मैंने दो वीडियो बनाए हैं। उस कहानी के आगे के अंश को लेकर मेरा ये तीसरा वीडियो है। चूँकि कहानी लंबी है, इसलिए इस तरह से एक में समेटना आसान नहीं है, फिर आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, तो इसलिए मैं इसके तीसरे वीडियो पर आपको ले आती हूँ और कहानी के आगे के अंश को आपको समझाऊंगी, व्याख्या करके कहानी के सारांश को। जब पूरी कहानी ख़त्म हो जाएगी, पूरी एकांकी ख़त्म हो जाएगी, तो फिर मैं इसके पाठ के प्रश्नों को कराऊंगी। तो मैं आपका ज़्यादा समय न लेते हुए सीधे आपको कहानी पर ले आती हूँ, जहाँ मैंने अपने उस वीडियो का अंत किया था, ठीक उसी के बाद से मैं इस कहानी को शुरू करती हूँ। तो मैं बढ़ती हूँ, पाठ पर आती हूँ। तो चलिए अपनी पुस्तक खोल लीजिए और हम सब मिलके पढ़ते हैं पाठ सात, पापा खो गए। अब कहानी का जो अंश है वो ये है कि लेटर बॉक्स जो रहता है वो पूछता है कि लड़की से परिचय लेना चाहता है कि वो कहाँ रहती है। अब यही बताने के लिए जो लड़की है वो परेशान रहती है कि अपना परिचय कैसे दे। तो लेटर बॉक्स पूछता है कि तू रहती कहाँ है? तो लड़की कहती है अपने घर में रहती हूँ। लेटर बॉक्स पूछता है बहुत अच्छे, हर किसी को तो अपने घर में ही रहना चाहिए, पर तेरा है घर कहाँ? तो लड़की को क्या पता कि पता कैसे बताया जाता है। तो उसने कहा हाँ घर हमारी गली में है। तो लेटर बॉक्स कहता हम जैसे अपने घरों में रहते हैं वैसे ही घर गली में हो सकता हो, अच्छा रहता है, पर गली है कहाँ? तो उसने पूछा, तो लड़की को क्या समझ में आया कि आखिर वो पूछना क्या चाह रहा है। तो उसने कहा कि पूछा कि वो गली कौन सी है जहाँ तुम्हारा घर है? तो लड़की कहती हाँ घर हमारी गली में। तो लेटर बॉक्स कहता कि अच्छा, पर वह गली है कहाँ? तो लड़की कहती सड़क पर। आसान तो है मिलनी, हमारी गली एक बड़ी सड़क पर है, पर उस सड़क पर ना आदमी आते जाते रहते हैं। मतलब लड़की किस तरह से भोली भाली है कि वो किसी तरीके से बस ये समझाना चाहती है कि एक गली है, वहाँ उसका घर है, उस गली में आने जाने वालों का लगा रहता है तांता, आदमी आते जाते रहते हैं, ये सब बता रही, मगर उसे पता नहीं मालूम है कि वास्तव में वो रहती कहाँ है।
तो लेटर बॉक्स कहता है, यह तो अच्छा ही है कि हम घरों में ही हों और घर गली में, गलियाँ सड़कों पर और सड़कों पर बहुत से लोग हों, इससे चोरी वोरी भी कम होती है। पर तुम्हारी सड़क का नाम क्या है? लड़की सोच में पड़ जाती है, नाम? हमारे घर वाली सड़क। तो लेटर बॉक्स फिर सोचता कि अब क्या कहूँ, तो कहता अरे वह तो तुम्हारा दिया हुआ नाम है ना, जैसे तुम, जैसे मुझे सबने नाम दिया है लाल ताऊ, पर मेरा असली नाम तो लेटर बॉक्स है। तो लड़की कहती है, ये सब कौन है? ये सब यानी ये, यहाँ तो कोई नहीं है। लेटर बॉक्स हड़बड़ा कर, हैं? नहीं नहीं, यहाँ तो कोई नहीं है, मैं तो वैसे बता रहा था तुझे, कोई मुझे ऐसे कहे तो। तो पेड़, खंभा, कौवा सभी लंबी लंबी ठंडी ठंडी साँसें लेते हैं। लेटर बॉक्स, तो तेरी उस सड़क का लोगों का दिया हुआ नाम क्या है? लड़की बोलती है, मुझे नहीं पता, सभी उसे सड़क कहते हैं, सच कोई कोई रोड भी कहता है, रोड। तो लेटर बॉक्स सोचता है कि बड़े परेशानी में पड़ता है कि अब क्या करूँ। तो पेट से लिफाफे निकाल कर देखता हुआ कि देखें ऐसी कोई सड़क हो जहाँ से पता लग जाए कि बच्ची कहाँ की है। तो यह देख, इस पर जैसे पता लिखा है, वो दिखाता है कि वह बच्ची को कि देख इस चिट्ठी पे जो पता लिखा है ऐसे ही हर जगह का पता होता है, तो तू ऐसा पता मुझे बता कि तू कहाँ की रहने वाली है। अब लड़की को जब यही पता होता तो शायद कहानी का शीर्षक कुछ और होता। तो उसने समझ में उसके नहीं आता कि वो क्या कहे। तो लड़की कहती है मुझे नहीं पता, सच्ची मुझे नहीं पता। तो लड़की बड़ी उदास हो जाती है कि उसे तो ऐसा पता मालूम ही नहीं है। तो खंभा अंत में नहीं रहा जाता, बीच में बोलता कमाल है। लड़की आश्चर्य से खंभे की ओर देखने लगती है, फिर वो चुप हो जाता है। फिर लड़की कहती कौन बोला यह कमाल है? ऐं कौन? लेटर बॉक्स खंभा जीप काटा, नहीं नहीं यूँ ही लग रहा है तुझे, यूँ ही। तो लेटर बॉक्स जो रहता है सोचता है कि लड़की कहीं डर ना जाए, तो बोलती नहीं, लेटर बॉक्स उसे समझाता है नहीं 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 कोई नहीं बोल रहा, तू बेकार में डर रही है, कोई नहीं है, कोई नहीं है यहाँ पर, वो समझाने लगता है। लड़के तो मुझे सुनाई दिया है वहाँ से ऊपर से। लड़की को लगता है कि नहीं किसी की आवाज़ तो उसे आई है, तो वो बड़े उसमें पड़ जाता है कि क्या कहे। तो फिर पेड़ भी बोल पड़ता हूँ, एकदम मुँह टहनी पर रखता है। तो लड़की देखो वहाँ से कोई आवाज़ ज़रूर आई है, उस पेड़ पर से आई है। तो वो लड़की इस तरीके से डरी डरी सी कहने लगती, पता लगाना चाहती कि आखिर कौन है। तो लड़ कौवा जो रहता है कहता मैंने नहीं की, चोंच दबा कर रखता है। तो लड़की कौन बोला यह, कौन, कौवा?
खंबा, गधा है यह भी। फिर पेड़ कहता है, जब न बोलना हो तो ज़रूर। उसको गुस्सा आती है कि ये सब बोल दे रहा बच्ची डर रही है। तो पोस्टर पर बनी नाचने वाली का संतुलन फिर बिगड़ जाता है और वह फिर से अपने पाँव टिकाती है, घुंघरू की आवाज़ आ जाती है। अब इसको भी सजीव दिखाया है कहानीकार ने कि पोस्टर पे लगा हुआ जो चित्र है वो नाच रहा है, उस पर घुंघरू बज रहे हैं, उसकी आवाज़ आ रही है, तो सजीव चित्रण किया है। तो लड़की जो रहती है, वो देखो वो देखो, कोई नाच रहा है, सभी उस ओर देखने लगते हैं। क्या है, यह क्या है, कौन बोलता है, कौन नाच रहा है, कौन? तो लेटर बॉक्स को लगता है कि लड़की शायद डर रही है। तो लेटर बॉक्स बड़े प्यार से उसे समझाता है, देख तू बिल्कुल घबरा मत, हम ही सब बोल रहे हैं, हम ही नाच रहे हैं, चल रहे हैं, गा भी रहे हैं। तो लेटर बॉक्स सोचता है कि अब इसको सच बता देना चाहिए, नहीं तो ये बच्ची डर जाएगी। तो लड़की पूछती है उससे कि हम ही मतलब कौन, बताओ ना, बताओ ना जल्दी। तो लेटर लेटर बॉक्स कहता है, हम ही यानी हम ही, मैं लेटर बॉक्स, यह पेड़, यह बिजली का खंबा, यह कौवा, सभी सिनेमा के पोस्टर। तो लड़की कहती कसम से? तो लेटर बॉक्स कहता है कसम से। मतलब लड़की अपनी बात को सच जानने के लिए उसको कसम से कह के पूछती है कि तो लेटर बॉक्स होता है कि बच्ची को सच बताना ही पड़ेगा, तो वो भी कह पड़ता है कसम से। बस इंसानों के सामने हम नहीं करते यह सब, इंसानों को ऐसा दिखाई देता है कि भूत करते हैं यह सब, तो घबरा जाते हैं। इसीलिए जब हम अकेले होते हैं तब हम बोलते चलते और नाचते हैं। तो लेटर बॉक्स ने बच्ची को समझाया कि देखो हम इंसानों के सामने इसलिए ऐसा नहीं करते कि वो डरेंगे, फिर वो हमें नुकसान पहुंचाएंगे। तो जब कोई नहीं रहता तो हम भी आपस में बातचीत करते हैं, बोलते हैं। नाचने वाली का संतुलन बिगड़ जाता है, फिर फिर घुंघरू की आवाज़ आ जाती है, फिर पहले जैसी स्थिति उसे सुनाई पड़ती है। तो लड़की को बड़ा मज़ा आता है, फिर वो खूब ताली बजा बजा के खुश होने लगती है, बड़ा मज़ा आ रहा है। तो लेटर बॉक्स उसकी ओर इधर उधर देखते हुए, अब मुझे यहाँ नहीं, अब मुझे यहाँ डर नहीं लगता, ज़रा भी नहीं लगता। यानी लड़की इतनी देर में उन सबों के साथ थोड़ा घुल मिल जाती है सभी के साथ। तो फिर लेटर बॉक्स को भी अच्छा लगता है कि चलो लड़की का डर ख़त्म हो गया। तो पेड़, खंबा, कौवा जो रहते हैं मनी मन बड़ी शाबाशी देते हैं कि बहुत अच्छा लगा, उसे भी अच्छा लगता है कि लड़की का डर ख़त्म हो गया। लड़की हैरान होती है, सभी ताली बजा बजा के नाच रहे हैं, हंस रहे हैं, तो वो भी हंसने लगती है। फिर लड़की जो रहती है, सब चलकर पहले मेरे पास आओ। फिर लड़की सोचती है कि जब ये सब बोल ही रहे हैं तो सबको अपने पास बुलाकर बैठा लेती है, तो सबको बुलाती है।
कि सारे के सारे पहले तुम लोग सब मेरे पास आओ आओ ना पास, नहीं तो मैं नहीं बोलूँगी, जाओ। तो लड़की जब ऐसे कहती है तो सब बारी बारी उठते हैं, उसके पास आ जाते हैं। अब खंभा बैठो बैठो कहते खंभे खंभे नीचे बैठो बैठो ना, देखो मैं नहीं तो रोऊँगी। तो लेटर बॉक्स उसे समझाता है कि, बताता है कि उससे बिल्कुल बैठा नहीं जाता। और मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ भाई लो लोहे का होता तो कैसे बैठेगा। तो जब बच्ची चिल्लाती है तो वो बताता है लेटर बॉक्स से भाई ये बैठ नहीं सकता, ये तो लोहे का बना है। तो लड़की पूछती क्यों? पेड़ कहता है कि क्योंकि जब से वह यहाँ खड़ा किया गया है तब से कभी बिल्कुल भी नहीं बैठा है, तो वो बैठना ही नहीं जानता। मतलब कुल मिलाकर ये कहना चाहिए कि उस बच्ची को सब मिलके समझाते हैं। लड़की व्याकुल होकर अय्या रे बड़ी खुश होती है, मतलब यह बेचारा लगातार खड़ा रहता है, टीचर से जैसे सजा मिली हो। खंभा स्वीकृति में सिर हिला के गर्दन हिलाता, हाँ हाँ जो तुम कह रही हो बिल्कुल सही है, फिर तो चलो हम सब मिलकर इसे बिठाते हैं, हाँ चलो ना कह के लड़की भी सोचती है कि चलो इस सबको अब इसको बिठाने की कोशिश करते हैं। तो सब मिलकर बड़ा यत्न करते हैं, खंभे को बैठाते हैं बैठाते हैं। बैठने में उसे बहुत तकलीफ होती है, लेकिन बाद में बैठ जाता है, यानी खंभा मुड़ जाता है। अब आप सोचेंगे खंभा कैसे बैठ जाता है, ऐसे कैसे हो सकता है? तो यानी खंभा मुड़ जाता है। तो लड़की ताली बजाती है, एक लड़का बैठ गया, बैठ गया जी बैठ गया, लंबा लड़का बैठ गया। फिर वो भी ताली बजा बजा के ऐसे गाती है। तो खंभा जरा सुख महसूस करता है कि बड़ा अच्छा लग रहा है कि जमाने जमाने के बाद उसे बैठने को मिला है। तो सच सच बताऊं, हम खड़े रहते हैं ना तब बैठने का सपना देखते हैं, सपनों में भी हम हमें बैठना कितना अच्छा लगता है। तो वो सारी बात जो रहता है कहता है। अब लड़की क्या कहती है, देखिए मुझे भी वैसा ही लग रहा है, मैं यहाँ कैसे आ गई, मुझे बिल्कुल भी पता नहीं है। अब लड़की सोचती है कि मैं तो कहीं और थी, आखिर मैं यहाँ तक पहुँची कैसे? तो बड़ी सोच में पड़ती है कि क्या करें। तो पेड़ जो रहता है कहता है कि मैंने देखा था, तो पेड़ सोचा कि मैं बता दूं। फिर उसे लगता है नहीं नहीं लड़की तो डर जाएगी, ऐसा कहूँगा। तो लड़की फिर बोलती है यह लड़का जो जी में आए बोल देता है तुम्हें जीरो नंबर। जैसे एक अध्यापिका किसी बच्चे को डांटती हैं समझाती हैं, उसी तरह वो लड़की भी उन सबको समझाने की कोशिश करती है जैसे वो अध्यापिका हो। तो कहती है अच्छा तुम्हारे जी में जो आएगा वो बोल दोगे तब तुम्हें दो जीरो नंबर मिलेंगे। तो ये कहकर उसे डांटते हैं। तो पेड़ जो रहता है खंबे को आंख मारता है, चलो ठीक है जीरो ही सही। तो अब लड़की क्या कहते हैं, ऐ हम सब मिलके खेलते हैं। तो जिद करती है कि चलो हम सब मिलके खेला जाता है। तो पोस्टर पर बनी नाचने वाली का फिर संतुलन खोता है, घुंघरू की आवाज़ फिर आती है। तो लड़की को अब मज़ा आने लगता है। लड़की बार बार गिर रही है, गिर रही है। फिर ज़रा सोच के खड़ी होती है, मैं तुम्हें नाच करके दिखाऊं? हम्म, मेरी मम्मी ने सिखाया है मुझे, दिखाऊं करके। तो लड़की भी उस घुंघरी वाली को देख करके नाचने की कोशिश करती है। तो सभी उसको बड़े खुश होते हैं देख करके। तो सब कहते हैं हाँ हाँ दिखाओ ना, वाह। लड़की नाचने लगती है। तो पेड़ खंबे से धीरे से कहता है, थोड़ी देर में वह भी आ जाएगा। तो खंबा कहता है कौन? तो पेड़ कहता है वही वही दुष्ट आदमी जो बच्चे को उठा ले जाता है। तो खंबा कहता सचमुच? कौवे से। तो फिर उसने कहा आने का वक्त भी हो गया है। तो कौवा कहता किसके? तो खंबा कहता है हम्म, वो बच्चे उठाने वाले का, इसे अभी ले जाएगा वह। तब सारे बड़े चिंतित होते हैं कि अब तो चोर के आने की टाइम हो गई, अब वो सब मिलके इस बच्चे को उठा ले जाएंगे, तो अब अब क्या किया जाए? तो उसे समझ में नहीं आता। तो लेटर बॉक्स कहता बाप रे, तब फिर? तो पेड़ कहता है क्या किया जाए? तो खंबा कहता है कुछ तो करना ही पड़ेगा। फिर पेड़ कहता है लेकिन क्या किया जाए? तो फिर देखिए क्या होता है आगे। पोस्टर पे तब तक नाचने वाली आती है और लड़की और वो दोनों मिलकर खूब एक दूसरे को देख के नाच रहे हैं। सभी जो रहते हैं एक दूसरे को बड़ा दाद देते हैं, खुश होते हैं। नाच खूब रंग में आ जाता है, सभी भाग लेते हैं, बीच में ही एक दूसरे के कान में फुसफुसाते हैं, पुनः नाचते हैं, दाद देते हैं। दाद देते हैं मतलब उनको उनकी बड़ाई करते हैं। तभी वो दुष्ट आदमी आता हुआ दिखाई पड़ जाता है और उस दुष्ट आदमी को आते देखते ही सब बिल्कुल चुपचाप निस्तब्ध, एकदम चुप। नाचने वाली पोस्टर के बीच जाके खड़ी हो गई, सभी अपनी अपनी जगह पे छुप गए। लड़की भी घबरा कर पेड़ के पीछे दुबक गई और वो आदमी आता है मूछों पर हाथ फेरता हुआ, वाह पेट भर लिया, अब आगे चला जाए। तो लड़की वहाँ जहाँ सो रही थी वहाँ से देखता है कि सिर्फ कोट ही वहाँ दिखाई पड़ रहा है। उसका चेहरा बदलता है, कहाँ गई, कहाँ गई वह छोकरी, मैं छोड़ूंगा नहीं उसे, अभी पकड़ के लाता हूँ, मुझे चकमा देती है। फिर ढूंढने लगता है उसे जाकर। पेड़, खंभा, लेटर बॉक्स सब इधर उधर बीचों बीच लपक झपक कर लड़की को बचाने का प्रयत्न करते हैं। और वह दुष्ट आदमी लड़की भागता है इधर उधर छुप कर देखने के लिए कि लड़की कहाँ गई। होते होते सभी वस्तुएं सरकते सरकते उसके रास्ते में आने वाली लगने लगती हैं। तो उस छोटी सी लड़की का संरक्षण करने लगती हैं। धीरे धीरे सारे लोग उसे बच्ची को बचाने में इधर उधर दौड़ते हैं, जिसे ढोलक या तबले की ताल भी मिलती है। लड़की किसी तरह भी उस दुष्ट आदमी के साथ नहीं लग, हाथ में नहीं आती है। तभी एकदम से कौवा चिल्ला पड़ता है। अब कौवे को लगा कि अब तो बचाने का कोई रास्ता नहीं है लड़की को तो वो ज़ोर से चिल्लाता है, भूत भूत भूत। फिर पीछे पेड़, खंभा, लेटर बॉक्स, वो भी नाचते हुए चिल्लाना शुरू करते हैं, भूत भूत भूत। अब भूत की आवाज़ सुन के तीनों खूब ज़ोर ज़ोर से चिल्लाना शुरू करते हैं। तो दुष्ट आदमी जो रहता है वो घबरा जाता है। सभी पेट पर हाथ रखे हुए ज़ोर ज़ोर से हंसते हैं कि बड़ा मज़ा आया, वो तो डर गया है। तो खंबा कहता है, वाह वाह, बड़ा मज़ा आया। कौवा कहता है, खूब भद्द उड़ाई है उसकी, यानी खूब मजाक बनाया है। तो फिर पेड़ कहता है, क्यों उठाकर लाया था बच्ची को? बड़ा आया बच्चे चुरा कर भागने वाला, अच्छी खातिर कर दी हम लोगों ने उसकी। तो लेटर बॉक्स कहता है, अच्छी नाक कुटी दुष्ट की। खंबा कहता है, अरे पर वो कहाँ है? कौवा कहता वो कौन? तो पेड़ कहता कौन? अरे वो वो लड़की अपनी अपनी। तो लेटर बॉक्स कहता अरे अरे वो वो कहाँ गई? तो फिर पेड़ कहता कौन? तो कौवा बोलता देखूँ जरा। तो कौवा उड़ने वाला जीव रहता है, तो वो उड़ करके इधर उधर खोजता है देखने के लिए कि कहाँ गई वो लड़की। फिर इधर उधर देखता है, लड़की का कहीं पता नहीं। सभी चिंताग्रस्त होते हैं कि अरे बाप रे बाप, बच्ची कहाँ चली गई। तो खंबा कहता है, कहाँ गई बेचारी? तो कौवा कहता है, यहीं तो थी। फिर पेड़ बोलता है, कहीं नहीं मिल रही है। फिर लेटर बॉक्स कहता है, उठाकर तो नहीं ले गया बच्ची को बदमाश? तो लेटर बॉक्स को फिर चिंता होती है कि कहीं वो चोर फिर तो नहीं पा गया उसे। फिर सब मिलके उसे ढूँढने लगते हैं, बड़े घबराए हुए हैं। पोस्टर पे बनी नाचने वाली भी जहाँ तहाँ उसकी भंगिमा दिखा दिखा करके उसी भंगिमा में बैठी है। कौवा भी बड़े निराश, नहीं भाई कहीं नहीं दिखाई पड़ देती। तो पेड़ कहता मुझे तो लगता है बहुत कर करके वही ले गया उसे। तो लेटर बॉक्स कहता है, कितनी प्यारी बच्ची थी, कितनी प्यारी। तो खंबा कहता है, और स्वभाव कितना अच्छा था उसका। सभी दुखी हो जाते हैं, शोकग्रस्त हो जाते हैं। तभी नाचने वाली लड़की पीछे से, तभी नाचने वाली के पीछे से लड़की निकल के धीरे से झांकते हुए आ जाती है। अब लड़की शरारत से, मैं यहाँ हूँ, मैं यहाँ हूँ, मुझे पकड़ो, खूब चिल्लाने लगती है। सभी आनंदित हो जाते हैं कि अरे लड़की तो मिल गई, और बड़े सब उसके आगे पीछे दौड़ने लगते हैं। आखिर कौवा उसे पकड़ लेता है। तो कौवा उसे धप से पकड़ कहता है, कैसे पकड़ ली? फिर लड़की क्या कहती है, पर पहले कैसे घबरा गए थे सब के सब, आहा बड़ी मज़ा आया, बड़ा मज़ा आया। तो पोस्टर पे बनी नाचने वाली भी ताली बजाती है। लड़की थक कर बैठ जाती है, खूब मज़ा आया, मुझे ज़रा सांस लेने दो अब। ऐ, पर मैं बहुत घबरा गई थी उस आदमी से, तुम्ही ने बचा लिया मुझे। आहा, मुझे बहुत नींद आ रही है, थक गई मैं। फिर वो लेट जाती है, बहुत थक गई, मुझे उठा देना, हाँ फिर मज़ा करेंगे। और वो बहुत थकी हुई रहती है, फिर बार बार ये कहती है कि मुझे उठा देना, फिर मज़ा करेंगे। करते करते वो गहरी नींद में सो जाती है। अब कौवा सोचता है कि बच्ची तो सो गई, अब क्या किया जाए, इस बच्ची को बचाया कैसे जाए। तो फिर वो परेशान। तो पेड़ कहता बहुत थक गई थी ना बेचारी, छोटी सी तो है, थक करके वो थक थका के सो गई, अब क्या किया जाए। तो बहुत परेशान होती है। लेटर बॉक्स लड़की को प्रेम से थपथपाने लगता है, कौवा उसका पैर दबाने लगता है, मतलब सब मिल करके उस लड़की की सेवा करने लगते हैं कि किसी तरह भी लड़की को आराम मिले। अब खंबा थोड़ी देर बाद फिर सोचती है, सोचता है कि सुबह हो जाएगी, तो कहता है कि अब तो कुछ देर के बाद सुबह हो जाएगी, तब यह कहाँ जाएगी। तब उसे लगता है कि अभी तो हम आपस में बातचीत करके लड़की का मन लगा दिए हैं, बाद में ये लड़की कहाँ जाएगी, क्या किया जाए इसके लिए। तो लेटर बॉक्स बोल पड़ता है, उसे अपना घर का पता ठिकाना ही नहीं मालूम है, अपनी गली का नाम तक नहीं बता सकती, बेचारी को अपने पापा का नाम नहीं मालूम, छोटी है अभी। तो सब कहते हैं कि क्या किया जाए। लेटर बॉक्स कहता है कि क्या करा जाए, उसे तो ना अपना पता मालूम है, ना ठिकाना मालूम है, ना पापा का नाम पता है, आखिर हम उसे छोड़ने जाएं तो कहाँ जाएं। तो सब बहुत चिंतित होते हैं। खंभा सोच में होकर के बोलता है तो इसका क्या होगा, कहाँ जाएगी यह। तो लेटर बॉक्स भी सोचता है कि सचमुच रे कहाँ जाएगी। तो कौवा कहता मैं बताऊं। सभी लोग आश्चर्यचकित होते, बोलते क्या। तो कौवा कहता हम सब मिलकर कुछ ऐसा करें तो इसको पापा से मिलवा सकते हैं। तो सभी उठकर कहते हैं कैसे, क्या करें। तो कौवा कहता आसान है। तो उसने तरकीब बताई कि क्या किया जाए, क्या करें कि इसको इसके पापा से मिला दिया जाए। तो जब कौवा अपना प्लान बताता है, सुबह जब हो जाए पेड़ राजा, तब तो तुम ऐसा करना, तो तुम आप अपनी घनी घनी छाया इस बच्ची के ऊपर करते रहना, यानी ये बच्ची सोई है तो तुम इसके मुंह पर छाया कर देना, आराम से देर तक सोती रहे। और खंबे महाराज आप जरा टेढ़े होकर खड़े रहिएगा, मतलब कुल मिलाकर बच्चे को आसानी से नींद आती रहे तो सब मिलके उसकी सेवा करना। खंबा कहता है इससे क्या होगा।
तो कौवा कहता है, पुलिस को लगेगा कि यहाँ कोई एक्सीडेंट हो गया है। मतलब दृश्य ये बनाया जा रहा है कि पुलिस वाले उस टेढ़े खंबे को देखकर ये समझें कि यहाँ एक्सीडेंट हो गया है, कोई दब कुचल गया है, तो वहाँ दौड़े दौड़े आएँगे और जब आएँगे तो उस बच्ची को ढूंढ देखेंगे और जब बच्ची को देखेंगे तो बच्ची का पता जानने की कोशिश करेंगे और तब बच्ची को लोग पहुँचा देंगे तो ये अपने घर पहुँच जाएगी। तो कुल मिला करके ये सारे जो रहते हैं ऐसा प्लान बनाते हैं, ऐसी योजना बनाते हैं कि ऐसे ही किया जाए। तो वो सारे लोग मिलके पुलिस के सोचते हैं कि घर का पता लग जाए तो पुलिस सबके घर का पता मालूम कर लेती है और खोए बच्चे को उनके घर पहुंचा देती है। ये सारी बात वो बताते हैं। तो खंबा कहता है, ठीक है ठीक है, मैं ऐसे ही खड़ा रहूँगा, मैं आड़ा होकर खड़ा रहूँगा, पर मान लो पुलिस नहीं आई तो? तब कौवा कहता है कि आएगी कैसे नहीं, मैं कुछ और उपाय करूँगा। तो कौवा कहता है, मैं बार बार यहाँ आकर ज़ोर ज़ोर से काँव काँव करूँगा और लोगों का ध्यान इधर खींचूँगा। तो उसे लगा कि जब काँव काँव लगातार करेगा तो फिर लोग इकट्ठा हो जाएँगे कि यहाँ इतना काँव काँव क्यों हो रहा है। तो और कुछ लोगों की मैं चीज़ें उठा के इधर उधर भागूँगा, तब तो लोग पक्का समझेंगे कुछ यहाँ है और वो देखने आएँगे तो लड़की मिल जाएगी। तो लेटर निकला तब, पर तब भी कोई नहीं आया तो? तो कौवा तो आपको एक काम करना होगा लाल ताऊ। तो लेटर बॉक्स कहता ज़रूर करूँगा, अपनी अच्छी गुड़िया के लिए तो कुछ भी करूँगा, एक बार घर पहुँचा दिया तो सब ठीक हो जाएगा समझो, क्या करूँ बता। तो कौवा कहता है कि आपको लिखना पढ़ना आता है ना? तो एकांकी में पहले ही दिखाया गया है कि पोस्ट लेटर बॉक्स जो रहता है वो पढ़ा लिखा है, चिट्ठियाँ निकाल के पढ़ता है। तो अब उसने दूसरा रास्ता निकाला कि आपको लिखना पढ़ना आता है, तो कान में बात करने लगता है धीरे धीरे उसकी बात को समझाने के लिए। तभी पोस्टर पे नाचने वाली जो रहती है वो गिर पड़ती है, फिर घुंघरू की आवाज़ आती है, पुनः जैसे तैसे वो अपनी पहले जैसी भंगिमा बनाकर फिर खड़ी हो जाती है। तब तक बीच में लेटर बॉक्स जो है कौवे से बोलता है, उससे क्या होगा? कौवा उसके कान में कुछ और बताता है, लेटर बॉक्स सुकृति में गर्दन हिलाता है। अंधेरा, कुछ देर बाद उजाला, सुबह होती है, खंभा अपनी जगह टेढ़ा होकर खड़ा हो जाता है, पेड़ सोई हुई लड़की के ऊपर झुककर छाया कर देता है, कौवा दौड़ दौड़ के काँव काँव करने लगता है। सिनेमा के पोस्टर पे बड़े बड़े जो अक्षर लिखे थे, पापा खो गए, पोस्टर पर बनी नाचने वाली की इससे मेल खाने वाली भंगिमा, लेटर बॉक्स धीरे धीरे सरकता हुआ प्रेक्षकों की ओर जाता है। मतलब ये दृश्य बनाया जा रहा है, ये सारे दृश्य तैयार किए जा रहे हैं कि कैसे हम मुख्य कहानी पर आ जाते हैं। और इस तरह से हम क्या देखते हैं कि सारे लोग परेशान होते हैं कि कौन सा ऐसा उपाय करें, कौन सा ऐसी तरकीब निकालें कि बच्ची अपने घर पहुँच जाए। तो सबने सोचा कि कोई ना कोई रास्ता तो करना ही पड़ेगा, कुछ ऐसा क्यों ना किया जाए कि यहाँ पुलिस आए और जब पुलिस आए तो बच्ची को देखे, बच्ची को देखे तो उसका पता लगाएगी, क्योंकि पुलिस तो सबका पता लगा लेती है। तो यही एक रास्ते के लिए यही एक उपाय बचा ही था, क्योंकि सारे निर्जीव पात्र सजीव हुए हैं, तो सारे निर्जीव पात्र और कौन सा रास्ता निकाल सकते हैं। वे किसी के पास तो जा नहीं सकते बुलाने, और कभी बोलते किसी ने सुन लिया तो भूत समझेगा। तो इस तरीके से सारे निर्जीव पात्र जो सजीव होकर यहाँ उस बच्ची की रक्षा का कार्य कर रहे हैं, वो सारे जो रहते हैं उपाय निकालते हैं। तो उपाय निकाल करके उन्होंने सोचा कि बच्ची को बचाया जाए, और बच्ची तो सो गई है। अब बच्ची जितनी देर सोती है उतनी देर में इन लोगों ने ये योजना बना ली कि सुबह होने वाली है, और सुबह होते ही अगर हम बच्ची को उसके घर नहीं पहुंचा देंगे तो मुश्किल खड़ी हो सकती है। और बच्ची है कि अपने घर का पता नहीं जानती, अपने पापा का नाम नहीं जानती, अपने घर की गली नहीं जानती, गली में अपना मकान नहीं जानती। तो लाल ताऊ यहाँ तक ये भी करता है कि चिट्ठी पर का पता दिखाता है कि लो इस पते को देख लो तब मुझे बताओ। लेकिन वो बच्ची इतना कहाँ जानती थी। तो वो पहले डरती है, परेशान होती है, फिर इन्हीं निर्जीव पात्रों के साथ बोलते सुनते देखकर सबको अपने पास बुलाती है, खेलने लगती है। तो अंततः वो थक कर सो जाती है। तब ये सब मिलकर योजना बनाते हैं कि अब इसको पहुंचाने के लिए यही एक उपाय है कि जब सुबह हो तो कौवा काँव काँव करके कुछ लोगों के आसपास भटके और उसे भटकता देखकर लोग सोचेंगे कि आखिर ये कौवा इतना काँव काँव क्यों कर रहा है। तो लोगों को शंका होगी, उसे अगल बगल देखेंगे कि क्या चीज़ है, तो किसी न किसी की निगाह इस बच्ची पर पड़ जाएगी। और लेटर बॉक्स से कहते हैं कि तुम कुछ उपाय निकालो। बड़े बड़े अक्षरों में जहाँ पोस्टर चिपका था वहाँ लिखा था पापा खो गए। पोस्टर पे बनी जो नाचने वाली थी वो भी एकदम अपना एक स्वरूप बना के खड़ी है। तो लेटर बॉक्स कहता लाल ताऊ बोल रहा हूँ। तो उसने आवाज़ को शांत, क्योंकि ये पढ़ा लिखा इंसान दिखाया गया है, तो सोचा कि आवाज़ लगाते हैं लोगों को पुकारने के लिए। तो वो आवाज़ निकालता यानी सारे लोग शांत हो जाइए। जैसे आपने सड़कों पे देखा होगा कि जब कोई अनाउंसमेंट होती है, किसी चीज़ की सूचना दी जाती है तो माइक में लोग बोलते हैं तो लोग शांत हो, रुक जाओ भाई, कुछ आवाज़ आ रही है, ऐसे कह के कुछ बोलने की कोशिश करते हैं। तो लेटर बॉक्स ने भी सबको शांत करा दिया आवाज़ करके, लाल ताऊ बोल रहा हूँ, आप में से किसी को अगर हमारी इस प्यारी सी बच्ची के पापा मिल जाएं तो उन्हें जितनी जल्दी हो सके यहाँ लेके आइए। तो ये योजना बनाकर लाल ताऊ जो रहता है वो चिल्ला चिल्ला कर उस बच्ची के बारे में बताता है कि जिस किसी को भी इसके पापा मिल जाएं वो यहाँ ले आए, इन बच्चों के बीच ले आए। और लाल ताऊ अपनी योजना में सफल हो जाता है और यहीं आकर जो कहानी रहती है वो ख़त्म हो जाती है, पर्दा गिरता है। अब मैं आपको बहुत अच्छी बात एक ये बताना चाहूँगी कि वास्तव में इस कहानी का जो मुख्य उद्देश्य है वो क्या है। तो इस कहानी का मुख्य उद्देश्य यही है कि जब कभी ऐसा हो कि नन्हे बच्चे जिनको कभी भी कोई भी कहीं उठा ले जा सकता है, यदि वे अपना पता, अपनी सारी चीज़ों को अपने बारे में नहीं बताना जानते हैं तो आखिर उन बच्चों को कैसे बैठाया जाएगा या कैसे रोका जाएगा, कैसे उनको उनके घर तक पहुंचाया जाएगा। तो यही यहाँ पर विजय तेंदुलकर जो इसके रचनाकार हैं यही बताना चाहते हैं कि एक नन्ही सी बच्ची खो गई है, कोई चोर उठा लाया है जिसको कि कोई घर नहीं पहुंचा सकता, वो बच्ची अपने घर का पता नहीं बता सकती, अपने बारे में नहीं बता सकती, उसके पापा कहाँ रहते हैं वो नहीं बता सकती, उसका घर किस गली में है, गली किस सड़क पर है। लाल ताऊ बन करके लेटर बॉक्स उससे सब कुछ जानना चाहता है। उदाहरण के लिए वो चिट्ठी दिखाता है कि चिट्ठी देख लो, ऐसे पता लगा के बताओ मुझे कि, ताकि सबको लगता है इस बच्ची को वहाँ पहुँचा दें। लेकिन सारे परेशान होते हैं, उन्हें समझ में नहीं आता। तब सारे ने मिलकर एक उपाय बनाया कि कौवा जो रहता है वो सबका ध्यान आकर्षित करने के लिए इधर उधर खूब उड़ेगा, लोगों की चीज़ें लेके भागेगा। सबका ध्यान जब आकर्षित होगा तो पढ़ा लिखा ताऊ, लाल ताऊ जो रहता लेटर बॉक्स, वो योजना बनाकर सूचना प्रसारण करेगा, सूचना प्रेषित करेगा कि मैं सबको एक बार सूचना देता हुआ अंत में वो चिल्लाता है, चिल्ला के बोलता है कि मैं लाल ताऊ बोल रहा हूँ। अंत में उसी से, इसी से इस एकांकी का अंत हो जाता है कि वो बोलता है और उस बच्ची के बारे में बताता है कि जो कोई मेरी आवाज़ सुन रहा है वो जान जाए कि जिस किसी को इस प्यारी सी बच्ची के पापा मिल जाएं, उसे जितनी जल्दी हो सके यहाँ ले आएं, इस बच्ची से मिला दें। तो आपने बहुत बार सड़कों पर ये सूचना प्रेषित होते सूचना सुनी होगी, रिक्शे पर, ऑटो पर लोग माइक लगाकर बोलते रहते हैं कि एक बच्चा खो गया है जिसकी उम्र इतने इतने वर्ष है, बच्चे ने ये ये पहन रखा, लाल रंग की शर्ट और नील काले रंग का पैंट पहन रखा है। जिस किसी सज्जन को ये बच्चा मिले उसे किसी स्थान विशेष को बता के कि उस स्थान पर पहुंचाने का कष्ट करे, पहुंचाने वाले को इनाम दिया जाएगा। तो इस तरीके से खोए हुए बच्चों की जो सूचना होती है वो दी जाती है। तो यहाँ पर लेटर बॉक्स ने भी इस बच्ची की सूचना दी कि बच्ची के बारे में सबको पता लग जाए और उस बच्ची को उसके पापा मिल जाएं, जबकि बच्ची को ये लगता है कि उसके पापा खो गए हैं। तो कहानी अपने में बहुत रुचिकर है, मन को लुभा लेने वाली है, जिसमें एक नन्ही सी बच्ची को यही नहीं पता है कि वो खुद खोई है, बल्कि उसे ये लगता है कि उसके पापा खो गए हैं। तो इस तरीके से विजय तेंदुलकर ने एक बड़े अच्छे प्रसंग को, बड़ी अच्छी सी बात को, बच्चों की इस मासूमियत को कि नन्ही बच्ची अपना परिचय नहीं दे सकती, किस तरह से एक, एक एकांकी के रूप में प्रस्तुत किया है। विभिन्न निर्जीव पात्रों को लेकर एक सजीव पात्र के साथ कितने सुंदर ढंग से कहानी को रचना, कहानी की रचना की है, एकांकी बनाई है। जब कभी इसका मंचन करना हो तो ये अत्यधिक लुभावनी लगेगी। तो इस तरह से ये कहानी पापा खो गए यहाँ आके ख़त्म हुई। इसके बाद इस पाठ के प्रश्नों को लेकर मैं आपको अगले वीडियो में मिलूँगी। तब तक के लिए मैं यहाँ पर इसे समाप्त करती हूँ और मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में।